जैसा कि आपने बताया था कि कम्प्यूटर में किसी प्रोग्राम पर कार्रे करने के लिए ओप्रेटिंग सिस्टम की आविशक्ता होती है क्या आप हमें ओप्रेटिंग सिस्टम के बारे में विस्तार से बता सकती है बिल्कुल रोहन चलो हम उपरेटिंग सिस्टम के बारे में विस्तार से विचार करते हैं उपरेटिंग सिस्टम एक प्रुग्राम है जो कम्प्यूटर के अन्य प्रुग्राम उसे पारस पर एक संबंध स्थापित करने में हमारी सहायता करता है operating system के बिना computer बेकार है कई तरह के operating system उपलब्ध होते हैं operating system प्रयोग करता वग computer के मध्य एक माध्यम का कारे करता है सभी program को चलने के लिए operating system की आवश्यक्ता होती है परन्तो operating system स्वता ही चालू होता है कम्प्यूटर को चालू करते ही ओप्रेटिंग सिस्टम स्वता ही चालू हो जाता है ओप्रेटिंग सिस्टम के मुख्य कारे हैं यह कम्प्यूटर को नियंत्रित करता है और उसके सभी भागों को उचित संबंध में लाता है यह उप्योग करता वह computer के मद्ह पारसपरिक समबंधों को सुगम करता है यह input वह output यंद्रों को नियंतरत करता है यह computer program के निश्पाधन को नियंतरत करता है यह computer की मुख्य memory के प्रयोग को व्यवस्थत रखता है यह फाइलों को व्यवस्थित रखने वह उनसे काम लेने में आपकी सहायता करता है ओपरेटिंग सिस्टम को दो भागों में वर्गीकृत किया जा सकता है Character User Interface, CUI Graphical User Interface, GUI एक-एक कर हम इनके बारे में विचार करते हैं Character User Interface, CUI में किसी तरह के आइकॉन या चित्र नहीं होते है यह केबल लेख वा अक्षरों पर चलता है हम CUI पर लेखिये निर्देश जैसे Rename, CLS, CD, MD और DIR या Directory पर कमांड निर्देश देकर कार्यक कर सकते है CUI का एक उदाहरन है Disk Operating System Graphical User Interface, GUI की प्रश्ट भूमी चित्र वाली होती है और साथ-साथ बहुत सारे आइकॉन भी होते हैं GUI के उदाहरन है Windows XP, Windows XNT, Windows 7 और Ubuntu GUI को पुनह दो भागों में विभाजित किया जा सकता है सामपत्तिक, मालिकाना, सौफ्टवेर और स्वतंत्र या मुक्त सौफ्टवेर मालिकाना सौफ्टवेर एक प्रकार का कंप्यूटर सौफ्टवेर है जिसकी अनुग्यप्ति, कौपी राइट धारक के विशिष्ट कानूनी अधिकार के अधिन होती है मालिकाना सौफ्टवेर के उप्योग के लिए अनुग्यप्ति की आवश्यक्ता होती है जो उसकी फीस देने या भुक्तान करने के बाद ही प्राप्त होता है इनका प्रयोग वैद अनुग्यप्ति के बाद ही किया जा सकता है उप्योग करता इनको न तो परिवर्तित न साज़ा कर सकता है ना ही पढ़ सकता है और ना ही पुनर्वित्रित कर सकता है मालिकाना सौफ्टवेर के सामाने उधाहरन है स्वतंत्र या मुक्त सौफ्टवेर वे सौफ्टवेर हैं जिनको उप्योग करता इन्टरनेट से बिना किसी फीज के डाउनलोड कर सकता है यह एक खुले लाइसेंस स्रोथ के तहत उपलब्ध होते हैं जो उप्योग करता को सौफ्टवेर परिवर्तित करने साज़ा करने और पुनर वित्रित करने की आजादी देता है यदे भी परिवर्तन करने के लिए कॉपिराइट अधिकार नहीं दिये गए होते हैं स्वतंत्र या मुक्त सौफ्टवेर के सामान्य उदाहरन है हमें Microsoft Windows के बारे में जानना चाहिए जो की सबसे ज्यादा प्रशुलित ऑपरेटिंग सिस्टम है अरे हां मैंने Microsoft Windows के बारे में बहुत सुना है Microsoft Windows Microsoft द्वारा विकसित किये गए एवं बेचे गए graphical interface ऑपरेटिंग सिस्टम की श्रंखला है अधिकतर जिन कम्प्यूटरों का हम प्रयोग करते हैं उनमें Microsoft Windows का ऑपरेटिंग सिस्टम पूर्वस्थापित होता है यदि आपके कम्प्यूटर में विंडो ओपरेटिंग सिस्टम नहीं है तो आप अनुग्यप्त प्राप्त सौफ्ट्वेर प्रमानित सौफ्ट्वेर विक्रेता के यहां से खरीद सकते हैं इसके अतिरिक्त इस सौफ्ट्वेर को Microsoft की विब साइट से ऑनलाइन भी खरीदा जा सकता है GUI इंटरफेस प्रोग्राम प्रयोग करने व उनको संगठित करने में आपकी सहायता करता है Windows विजिविग प्रकार के इंटरफेस होते हैं जिसका अर्थ है कि जो आप देखते हैं वही आप प्राप्त करते हैं यदि आपके कंप्यूटर का ओप्रेटिंग सिस्टम Windows है तो कंप्यूटर चालू करते ही सबसे पहले दिखने वाली स्क्रीन डेस्क्टॉप कहलाती है आप विंडोज डेस्क्टॉप का प्रेयोग सभी प्रोग्राम संचालित करने संगठित करने में कर सकते हैं डेस्क्टॉप दो भागों में विभाजित होता है मुख्य भाग या विंडोज डेस्क्टॉप तथा टास्क बार नीचे पतली पट्टी को टास्क बार कहते हैं टास्क बार में स्टार्ट बटन होता है जिसके जरिये हम कंप्यूटर के अन्य प्रोग्रामों तक पहुँच सकते हैं टास्क बार की प्रिष्ट भूमी को वॉल पेपर कहते हैं कम्प्यूटर आरंब करने पर सबसे पहले दिखने वाली स्क्रीन डेस्क्टॉप कहलाती है। डेस्क्टॉप पर दिखने वाली छोटे-छोटे चित्र आइकॉन कहलाते हैं। यह icon, file, program और folder के shortcut छोटे रास्ते हैं जिनके जरिये इनमें आसानी से वह जल्दी से पहुँचा जा सकता है स्क्रीन के सबसे नीचे क्षितिच के समानांतर पट्टी को टास्क बार कहते हैं टास्क बार पर एक और स्टार्ट बटन और दूसरे तरफ कई छोटे छोटे icon वह shortcut होते हैं कम्प्यूटर पर चल रहे सभी उप्योजन वह program टास्क बार पर icon के रूप में दिखते हैं कम्प्यूटर पर चल रहे सभी application वह program इनी icon के द्वारा access उप्योग किये जा सकते हैं टास्क बार कम्प्यूटर पर चल रहे विभिन्न प्रोग्रामों में एक से दूसरे पर जाने का रास्ता उपलब्ध कराता है यदि बहुत सारे application प्रोग्राम चल रहे हों और टास्क बार पर सभी iconों के लिए स्थान कम हो तो एक तरह के icon एक समूह में आ जाते हैं स्टार्ट पटन के द्वारा आप अन्य प्रोग्रामों वह system की अन्य उप्योगिताओं का प्रयोग कर सकते हैं स्टार्ट मेन्यू में मौजूद control panel का उप्योग कम्प्योटर में विभिन हाडवेर और सौट्वेर के विन्यासों या सेटिंग को बदलने के लिए किया जाता है स्टार्ट मेन्यू के help और support मेन्यू का उप्योग विन्डोज पर कारे के दौरान आवश्यक्ता पढ़ने पर सहायता प्राप्त करने के लिए किया जाता है स्टार्ट मेन्यू की सहायता से आप मात्र एक क्लिक में कम्प्योटर को बंद कर सकते हैं लोग ओफ या पुनह चालू कर सकते हैं निम्न प्रक्रिया से आप अपने सिस्टम की तारीख वह समय परिवर्तित कर सकते हैं पहले टास्क बार पर दाई और दिख रहे तारीख वह समय पर क्लिक करें तब एक घड़ी वह कैलेंडर प्रकट होगा टास्क बार पर तारीख वह समय पर क्लिक करें तब समय वह तारीख परिवर्तन लिंक पर क्लिक करें तद पस्चाद समय वह तारीख परिवर्तन बटन पर क्लिक करें समय वह तारीख निर्धारित करें समय वयतारीख परिवर्थन को सुरक्षित करने के लिए हाँ पर क्लिक करें और समय वयतारीख डायलोग कोष्ट पर वापस आएं परिवर्तन सुरक्षित करने के लिए हाँ पर क्लिक करें समय व्यतारीख डायलोग कोश्ट को बताएं डेस्क्टॉप दर्शाने वाली स्क्रीन का वह भाग है जिसे आप कम्प्यूटर लोगाउन करने पर देखते हैं आईकॉनों के पीछे दिखने वाले चित्र दर्शी को वाल्पेपर अत्वा डेस्क्टॉप की प्रिश्ट भूमी कहते हैं जब आप अपने कम्प्यूटर को कुछ समय के लिए निश्क्रिय छोड़ देते हैं तो एक चित्र अत्वा लेख की चल चित्र की प्रदर्शित होती है इसे स्क्रीन सेवर कहते हैं डेस्क्टॉप की प्रिश्ट भूमी परिवर्तित करना आप अपने कंप्यूटर के वाल पेपर अथवा डेस्टॉप की प्रिश्र भूमी आइकॉनों को अपनी इच्छा के चित्र और दृश्य से बदल सकते हैं पहला डेस्टॉप के खाली स्थान पर माउस का दाया राइट क्लिक बटन दबाए ततपश्यात सुची के वहक्तिक विकल्प पर क्लिक करें ततपश्यात डेस्टॉप की प्रिश्र भूमी लिंक पर क्लिक करें ततपश्यात चित्र का चैन करें और उसे डेस्टॉप की प्रिश्र भूमी की नियत करें अंत में सेव या सुरक्षित बटन दबाकर परिवर्थनों को सुरक्षित करें स्क्रीन सेवर नियत करना यदि आप डेस्टॉप की स्क्रीन सेवर परिवर्थित करना चाहते हैं तो यह प्रक्रिया अपनाए पहला, डिस्क्टॉब के खाली स्थान पर उस Mouse का दाया Right Click बटन दबाएं ततपश्चाथ, सुची के वैक्तिक विकल्प पर क्लिक करें ततपश्चाथ, डिस्क्टॉब की Screen Saver Link पर क्लिक करें तब Screen Saver का Dropdown Menu पर क्लिक कर सुची से Screen Saver स्चुने ततपच्चाद, Screen Saver चालू करने के लिए Wait Combo Box से प्रतिक्षा समय के मिनट निरधारित करें ततपच्चाद, Preview बटन पर क्लिक कर Screen Saver देखें तब निरधारित बटन पर क्लिक कर Screen Saver को निरधारित करें अंत में सेव या सुरक्षित बटन दबा कर परिवर्तनों को सुरक्षित करें। अब रोहन यह याद रखें कि एक कम्प्यूटर में ऑप्रेटिंग सिस्टम वो व्यक्तिगत कारिक्रमों के लिए उपलब्ध किसी सूचना को फाइल कहते हैं। एक फाइल, एक दस्तावेज, चित्र, संगीत या चलचित्र हो सकती है। हम किसी ड्राइव में एक नया फोल्डर कैसे बनाते हैं? आसान है बस निम्न प्रक्रिया अपनाओ पहले स्टार्ट बटन को दबा कर स्टार्ट मेन्यू को खोले तब कंप्यूटर विंडो या विंडोज एक्स्प्लोर प्रदर्शित करने के लिए कंप्यूटर पर क्लिक करें तब डी ड्राइव में उपलब्द सामगरी देखने के लिए क्लिक डी ड्राइव पर क्लिक करें तब नया फोल्डर बनाने के लिए मेन्यू बार में नय फोल्डर पर क्लिक करें नय फोल्डर को नाम दे सकते हैं और एंटर दबाएं आप फोल्डर के अंदर भी फोल्डर बना सकते हैं जिसे सब फोल्डर कहते हैं एक फोल्डर का चैन करें और उसे खोलें उसमें खाली स्थान पर राइट क्लिक करें, तो पॉप अप मेन्यू प्रकट होगा। उसमें सबसे पहले नया पर क्लिक करें और फिर फोल्डर चुनें। एक फोल्डर सुरुजित हो जाएगा। फाइल फोल्डर को खोलने के लिए निम्न का अनुसरन करें। पहले स्टार्ट पटन को दबा स्टार्ट मेन्यू को खोलें। तब कम्प्यूटर विंडो या विंडोज एक्स्प्लोरर प्रदिर्शित करने के लिए कम्प्यूटर पर क्लिक करें। तब डी ट्राइव में या फोल्डर या फॉल्डर को आप खोलना चाहते हैं, पर double click करें. फॉल्डर या फॉल्डर को कैसे संरक्षित करें या नाम बदलें. जब आप D Drive में फॉल्डर या सबफॉल्डर या फाइल बनाते हैं, तो स्वच आलित रूप से new folder या new text document के नाम से सनरक्षित हो जाता है folder या sub folder या file का नाम बदलने के लिए उस पर right click करें नए pop-up में नाम परिवर्थित करें, rename चुने नया नाम लिखें और enter दबाएं folder या sub folder या file का नाम परिवर्थित हो जाएगा Windows operating system में कुछ सहायक सामगरी होती है जो अत्यांत उपयोगी होती है हम इन उपयोगी सामगरीयों में से कुछ के विशय में सीखते हैं इन उपयोगी सामगरीयों को देखने के लिए निम्न निर्देशों का पालन करें पहले start button को दबा कर start menu को खोले ततपस्चाथ माउस से all program पर चिन्हित करें उसके बाद accessories पर क्लिक करें यहाँ पर विभिन accessories की सुची होती है संबंधित accessories पर क्लिक करें पेंट का प्रयोग चित्रों को बनाने, परिवर्थित करने एवं फोटो देखने के लिए होता है आप पेंट का प्रयोग रिक्त पेंट क्षेत्र में चित्रकारी करने अत्वा मुझूदा चित्र में चित्रकारी करने में कर सकते हैं आप चित्र की प्रती लेकर किसी अन्य प्रलेक पर चित्का या पेस्ट कर सकते हैं हम पेंट का प्रयोग किस प्रकार करें? पेंट का उपयोग करने के लिए सर्व प्रथम स्टार्ट बटन को दबा स्टार्ट मेन्यू को खोलें तद पश्चाद माउस से All Program पर चिन्हित करें उसके बाद Accessories पर क्लिक करें यहाँ पर विभिन Accessories की सूची होती है Accessories पर क्लिक करें और Paint को चुनाव करें तब Paint Window दिखने लगेगा आप देखेंगे कि Paint Window चार भागों में विभाजित है Paint Button, Quick Access Toolbar, Drawing Area, एवं Ribbon Paint Button के साथ आप कई तरह के कारे कर सकते हैं Paint Button के विभिन विकल्प हैं खोलें, Open, नया, New, सनरक्षित करें, Save और छापें, Print Quick Access Toolbar अक्सर प्रयोग में लाई जाने वाले उपकरण जैसे Save, Redo और Undo तुरंत उपलब्द कराने में आपकी सहायता करता है Ribbon में दो टैब होती हैं, Home और View Home टैब उन उपकरणों को उपलब्द कराता है जो चित्र बनाने अथवा उसे सुधारने में प्रयोगत होते हैं यह क्लिप बोर्ड, Brush, Tool, Shape और Color आधी होते हैं क्लिप बोर्ड में तीन विकल्प होते हैं Cut, Copy वपेस्ट जिन विकल्पों का प्रयोग कर आप Paint पर चुनी गई वस्तु को काट सकते हैं प्रतिलीपी या प्रतिभिम्ब भना सकते हैं अथवा चिपका सकते हैं यह विकल्प एक ही विशय को कई बार प्रयोग करने में आपकी सहायता करता है प्रतिबिम्ब का चुनाव आपको उन विश्यों को चुनने वा संपादित करने में सहायता करता है, जिनको आप चैनित करना चाहते हैं, काट-छाट करना चाहते हैं, आकरती में परिवर्तन करना चाहते हैं, अथवा गुमाना चाहते हैं. उपकरण टूल का चैन आपको विभिन उपकरण उपलब्द कराता है, जिससे आप आकरिती बना वसंपादित कर सकते हैं. यह उपकरण है पैंसिल, रंग भरना, लिखना, मिटाना, रंग उठाना और बढ़ा करना. ब्रश में नीचे की और खुलने वाला एक मेन्यू होता है, जिससे आप चित्र बनाने के लिए विभिन प्रकार के ब्रशों का चैन कर सकते हैं. आकरतियां विकल्प से आप अपने चित्र को विभिन आकरतियां दे सकते हैं. रंग विकल्प से आप अपने चित्र में विभिन रंग भर सकते हैं प्रतेक प्रश्ण के लिए सही विकल्प चुने सही है अच्छा प्रयास सही है अच्छा प्रयास सही है अच्छा प्रयास सही नहीं है रिप्या पुनह प्रयास करें सही है अच्छा प्रयास दीदी तुमने यह भी कहा था कि Microsoft Windows के विप्रीत यहां मुफ्त ओप्रेटिंग सिस्टम भी उपलब्ध है क्या तुम इसके बारे में और ज़्यादा जागती हो हाँ रोहन, Linux एक बहुत प्रसिद्ध मुक्त अथवा कुले स्रोध का ओप्रेटिंग सिस्टम है यह सॉफ्ट्वेर सबके लिए मुफ्त है और इंटरनेट से डाउनलोड भी किया जा सकता है चलो हम इस पर नज़र डालते हैं Linux, Unix, ओप्रेटिंग सिस्टम एक बहुत ही जानामाना वर्जिन है जो Linus Storewalls तवारा विक्सित किया गया है Linux, Microsoft Windows जैसे दूसरे ओप्रेटिंग सिस्टम की तरह होता है Linux की सबसे खास बात यह है कि यह बहुत ही गतिशील है उप्योग करता इस सॉफ्ट्वेर को विक्सित करने, संशोधन करने, अथवा प्रसारित करने के लिए स्वतंत्र है Linux को दो अलग तरीकों से प्राप्त किया जा सकता है Free Download अथवा वितरन का उप्योग कर Linux दुनिया भर में करोडों उप्योग करता हों द्वारा सफलता पूर्वक उप्योग किया जा रहा है Linux की सभी आवश्यक भागों को इंटरनेट से बिलकुल मुफ्त डाउनलोड किया जा सकता है Linux उप्योग करने का एक वेकलपिक रास्ता है जो विभिन कंपनियों द्वारा पेश किया जा रहा है और जिसमें विवित प्रकार के एप्लिकेशन वो इंस्टॉल करने वाले प्रोग्राम जुड़े हैं जो Linux के अधिश्ठापन को आसान कर देते हैं एक बहुत प्रसिद Linux का वितरन करता होता है जिसे अबंटू कहते हैं जो कॉनिकल कंपनी द्वारा वितरित किया जाता है अब हमें अबंटू के बारे में सीखना चाहिए अबंटू एक स्वतंत्र मुक्त सौफ्ट्वेर प्लेटफॉर्म है जो स्मार्टफोन, टाबलेट और कंप्यूटर के द्वारा हर जगा चलाया जाता है अबंटू में एक ग्राफिकल यूजर इंटरफेस या GUI होता है जो इसे विंडो अथवा Android जैसे दूसरे प्रचुलित ओपरेटिंग की तरह बनाता है अबंटू के वर्जिन 12.10 डिफॉल्ट डेस्टॉप वातावरन के रूप में Unity का उप्योग करता है Unity, Desktop, प्रिश्ट भूमी और दो बार रखता है जिसे Menu Bar और Launcher कहते हैं Menu Bar डेस्टॉप के शीर्ष पर स्थित क्षेतिज पट्टी है Launcher एक खड़ी पट्टी है जो Menu Bar के बाई तरफ होती है Menu Bar में सामाने कारे शामिल होते हैं जो अबंटू 12.10 में उप्योग होते हैं Keyboard सूचक आपके Keyboard, Layout चुनने और Keyboard प्रात्मिकताओं को बदलने की अनुमती देता है संदेश सूचक में सभी Social Application को शामिल किया जाता है जो ततकाल Instant Messenger Client, Email Client, Micro Blogging Application और दूसरे समान Application को सम्मिलित रखता है Network सूचक आपको तार्युक्त, अथवा, तार्मुक्त Network को आसानी से जोडने और Network Connection को प्रबंधित करने की अनुमती देता है ध्वनी सूचक ध्वनी की मात्रा के रूप में अच्छी तरह से उप्योग अपने Music Player और ध्वनी सेटिंग्स समायोजित करने के लिए एक आसान तरीका प्रदान करता है घड़ी सही समय प्रदर्शित करती है और केलेंडर समय और तारीक सेटिंग्स का उप्योग करने के लिए आसान तरीका उप्लब्ध कराता है User Menu आपको अलग-अलग उप्योग करता हूँ और Online सामगरी और उप्योग करता खातों के बीच परिवर्तन करने की अनुमती देता है एक सत्र ya सेशन सुचक सिस्टम सेटिंग का उप्योग करने, सॉफ्ट्वेर अपडेट करने, प्रिंटर डिवाइस को लोग करने के लिए सेशन विकल्प प्रदान करने, सेशन से लोगाउट होने, कम्प्योटर को पन्ह आरंभ करने या पूरी तरह से बंद करने के लिए आसान तरीका उपलब्ध कराता है। एप्लिकेशन मेन्यू एक प्रणाली है जहां किसी एप्लिकेशन में विभिन कारे जैसे परिवर्तन करने देखने आदी को निश्पादित किये जा सकते हैं। अन्य GUI, वातावरन के विपरीत, युटिलिटी में आवेदन, मेन मेन्यू, बार के बाईं और स्थित है। एक विश्विष्ट आवेदन को देखने के लिए आप सूचक का प्रयोग करके डेस्क्टॉप के मेन्यू बार पर आवेदन, आइकन के लिए माउस को स्थाना अंतरित कर सकते हैं। का वह feature जो application दिखाता है, application के menu केवल जब जरूरत होती है, जब ये netbook और laptop उपयोग करताओं के लिए फायदे मंद होता है और इसे अधिक मुक्त workspace प्रदान करता है। उर्धवादर पट्टी के icons जो screen के बाई तरफ होते हैं, launcher कहलाते हैं। जब ये launcher चलाया जाता है, तो ये है सक्रिया icons के application को आसान पहुँच प्रदान करता है। launcher में सबसे उपर पहला icon dash कहलाता है, जो एक निरनायक खोज वो मूल तत्व है। एक application को launcher से रन करने अथवा पहले से रन हो रही application को प्रदर्शृत करने के लिए application icon पर क्लिक करते हैं। foreground में application अपने icon के दाहिनी तरफ एक अकेले सफेद त्रिकोंड के द्वारा संकेतिक किया जाता है। launcher की द्वारा application जोड़ना और हटाना। एक application को जोड़ने के लिए launcher के application icon पर दाहिने क्लिक करके और launcher के lock का चैन करके application को रन करें। लॉंचर से एक एप्लिकेशन को हटाने के लिए पहले एप्लिकेशन आइकन पर दाहिने क्लिक करें फिर अनलॉक से लॉंचर का चैन करें डैश एक औजार है जिसकी मदद से आप कम्प्यूटर पर एप्लिकेशन वो फाइलों का तेजी से पता लगा सकते हैं वो उन तक पहुँच सकते हैं डैश का पता लगाने के लिए लॉंचर के सबसे उपर वाले आइकन जिस पर अबंटू का प्रतीक चिन बना हो पर क्लिक करें डैश आइकन का चैन करने पर एक और विंडो खुलेगी जिसमें सबसे उपर सर्च बार के साथ ही हाल में इस्तेमाल की गई एप्लिकेशन, फाइल और डाउनलोड का संग्रह भी होगा डैश आपको स्थानिय स्तर वसुदूर की सूचनाय खोजने की अनुमती देता है डैश की मुखे विशेशताएं डैश की दो मुखे विशेशताएं हैं फाइलें वो फोल्डर ढूणना और एप्लिकेशन को ढूणना वर्कस्पेस आपको एप्लिकेशन को एक समूह में करने की अनुमती है जो अव्यवस्था को कम करता है और डेस्टॉप नेविगेशन में सुधार लाता है मूलभूत रूप से अबंटू में चार वर्कस्पेस होते हैं एक वर्कस्पेस से दूसरे वर्कस्पेस पर जाने के लिए लॉंचर पर वर्कस्पेस स्विचर पर क्लिक करें यह application आपको एक workspace से दूसरे workspace पर जाने की अनुमती देता है Windows को बंद करना, अधिक्तम करना, नियूनतम करना, वो बहाल करना नियूनतम बटन विंडो को वर्तमान में दिखाई पढ़ने वाली स्क्रीन से हटा कर उसे launcher में रखा देता है अधिक्तम बटन एप्लिकेशन को Windows की पूरी स्क्रीन पर फेला देता है Windows को बंद करने के लिए, विंडो के उपर बाइकोने पर दिये हुए क्रॉस बटन पर क्लिक करें Windows को Workspace पर इधर उधर ले जाने या हटाने के लिए, माउस के Point को Windows के Title बार पर ले जाए और, माउस के Buy बटन से क्लिक करें तथा, Buy बटन को दबाये रखते हुए, विंडो को खीचे विंडो का आकार बदलने के लिए माउस पॉइंटर को विंडो सिरे पर या कोने पर ऐसे रखें कि माउस पॉइंटर दो तरफा तीर में परिवर्तित हो जाएगा जिसे Resize आइकॉन कहते हैं माउस के बाए बटन से क्लिक करें तथा बाए बटन को दबाई रखते हुए विंडो को खीचें कम्प्यूटर पर फाइल का पता लगाने के दो तरीके हैं सीधे Launcher के डैश के माध्यम से जिस फोल्डर में फाइल रखी गई हो का पता लगाकर उस तक पहुँचना या सामाने तह उप्योग में लाए जाने वाले फोल्डरों वहाल में ही प्रयुक्त फाइलों में फाइल वह फोल्डर टूल का प्रयोग करना Go मेन्यू सामाने तह प्रयोग में आने वाली फोल्डरों की सूची होती है Go में जाने के लिए अपने माउस को बार पर सबसे उपर ले जाएं और Go को चुने तब इस मेन्यू कम्प्यूटर पर क्लिक करके अपने कम्प्यूटर की फाइलें खोजें यदि आप Home Network स्थापित करते हैं तो आपको साजा की गई फाइल या फोल्डरों के लिए मेन्यू में आइटम मिल जाएगा Home फोल्डर का प्रयोग व्यक्तिगत फाइलों को संग्रहित करने के लिए किया जाता है यह है उप्योग करता के Login नाम से Mail खाता है इसमें बहुत सारे वे फोल्डर होते हैं जो इंस्टॉलेशन के दौरान अपने आप बन जाते हैं इसमें Desktop दस्तावेज, Download, Music, संगीत, चित्र, Public, Templates और वीडियो शामिल है Nautilus File Manager जैसे Window के पास File वो फोल्डरों को खोजने के लिए Window Explorer होता है उसी प्रकार Ubuntu File वो फोल्डरों को खोजने के लिए Default रूप से Nautilus File Manager का प्रयोग करता है दीदी, Nautilus File Manager कहां है? Nautilus File Manager Window Desktop पर एक फोल्डर पर डबल क्लिक करो Nautilus File Manager Window खुल जाएगी Default Window में निम्न किशेशताएं होती है Menu बार, Title बार, Tool बार, बाया पैन वो दाया पैन Nautilus नविगेट करने के निम्न पद है फोल्डरों के बीच नविगेट करने के लिए Nautilus File Manager के बाय पैन में पुस्तक चिन्हों का प्रयोग करें वापस जाने के लिए पाथ बार में फोल्डर के नाम पर क्लिक करें एक दिखने वाले फोल्डर पर डबल क्लिक आपकी उसे निविगेट करने में सहायता करेगा Nautilus के साथ फाइल को खोलने के लिए उसके आइकन पर डबल क्लिक करें अथवा आइकन पर दाया क्लिक करें और ओपन विद के विकल्पों में एक को चुने Nautilus में एक नया फोल्डर बनाने वा सेव करने के लिए पहले फाइल पर क्लिक करें और फिर Create New फोल्डर पर क्लिक करें उसके बाद बनने वाले डिफॉल्ड फोल्डर का नाम Untitled फोल्डर को इच्छा नुसार नाम दें यह Nautilus में सुरक्षित हो जाएगा फाइल या फोल्डर को कॉपी करने या प्रतिलिपी बनाने के स्टेप्स हैं पहले Edit पर क्लिक करें फिर Item पर क्लिक करें अथवा Right क्लिक करें और Pop-up मेन्यू से Copy चुने अब आप Copy की गई फाइल को इच्छित स्थान पर Paste करें कई Nautilus Windows का प्रयोग करना आप निमन प्रकार से कई Nautilus Windows भी खोल सकते हैं पहले File बनाए तब New Window पर क्लिक करें यह नई विंडो खोलेगा और आपको फाइलों या फोल्डरों को दो स्थानों से ड्राग करने की अनुमती देगा नया टाब खोलने के लिए पहले File पर क्लिक करें फिर New Tab फाइल की ब्राउजिंग के लिए प्रयोग किये जाने वाले स्थान के उपर दो टाब युक्त एक नई पंक्ती खुलेगी दूसरा पैन खोलने के लिए View पर क्लिक करें फिर Extra Pan पर यह आपको टाब या विंडो के मध्य स्विच किये बिना ही दो स्थानों पर एक साथ देखने की सुविधा देता है आप Nautilus या Dash का प्रयोग कर फाइल या फोल्डर को खोज सकते हैं पहले Nautilus में Go, Search for File पर क्लिक करें या Ctrl के साथ F दबाएं फिर जो खोजना चाहते हों उसे टाइप करें Dash में सबसे उपर सर्च बार में आप केवल खोज का टर्म टाइप करें Ubuntu में Libre Office सबसे अधिक लोकप्रिय सुईट है जो डिफॉल्ट रूप से स्थापित होता है यह भी वैसी ही कारेप्रणाली उपलब्ध कराता है अप्लिकेशनों तक launcher के द्वारा पहुँचा जा सकता है इसमें निमन घटक शामिल हैं जो दूसरे ओपरेटिंग सिस्टम में अलग-अलग नामों से पाए जाते हैं Writer, Word Processor, Clack, Spreadsheet, Impress, Presentation, Draw, Drawing Sheet, Base, Database, Math, Equation, Editor क्या मुक्त स्वतंत्र सौफ्ट्वेर के विशे में सीखना मज़िदार नहीं था? चलो, अब हम लोग मज़िदार गतिविधी में भाग लेंगे प्रते एक प्रेश्ण के लिए सही विकल्प चुने सही है अच्छा प्रयास सही है अच्छा प्रयास सही नहीं है रिपया पुनह प्रयास करें सही है अच्छा प्रयास सही है अच्छा प्रयास तीदी के मुबाइल फोन वर टाबलेट भी कम्प्यूटर की तरह ऑपरेटिंग सिस्टम रखते हैं? हाँ रोहन आजकल मुबाइल फोन वर टाबलेट भी पर्सनल कम्प्यूटर के ऑपरेटिंग सिस्टम की खूबियां रखते हैं साथ ही साथ अन्य कूबियां जैसे टच स्क्रीन, सेलूलर, ब्लूटूथ, वाइफाई, जीपीएस मुबाइल, नेविगेशन क्यामरा, वीडियो क्यामरा, स्पीच रिकोगनिशन, आवाज रिकॉर्डर, म्यूजिक प्लेयर वह अन्य विशेशताएं अधिकांश मुबाइल फोनों में Android, Windows अथवा Symbian Operating System होता है हाँ, बिल्कुल, चलो यहां से शुरू करते हैं कि एक मुबाइल फोन में विभिन सुविधाओं का प्रयोग कैसे करते हैं सबसे पहले यह सीखते हैं कि मुबाइल फोन से कॉल कैसे करते हैं कॉल करने के लिए की पैड पर फोन नमबर टाइप करें यदि आप के पास स्मार्ट फोन है तो होम स्क्रीन पर फोन आइकन पर जाएं और उस पर टैप दें आप स्क्रीन पर नमबर पैड देखेंगे जिस नमबर पर आप बात करना चाहते हैं उसे टाइप करें उसके बाद बाई तरफ हरा बटन अथवा उत्तर बटन दबाएं स्मार्ट फोन होने पर हरे बटन पर टैप दें स्क्रीन तरशाएगी कि नमबर डायल हो रहा है कि कनेक्ट हो रहा है इस तरह आप कॉल कर सकते हैं कॉल समाप्त करने के लिए लाल बटन दबाएं अथवा लाल बटन पर टाप दें अब हम सीखते हैं कि कॉल का उत्तर कैसे दें अथवा निरस्त कैसे करें जब आपके फोन की घंटी बजए तो उत्तर देने के लिए हरा बटन दबाएं स्मार्ट फोन होने पर बाय से दाय स्वाइप करें कॉल निरस्त करने के लिए लाल बटन दबाएं स्मार्ट फोन होने पर दाएं से बाएं स्वाइप करें हम पिछले मिल आए गए नमबर पर कॉल कैसे कर सकते हैं? आसान है पहले होम स्क्रीन पर बाएं तरफ के हरे बटन को दबाएं यह सभी डायल किये गए, प्राप्त किये गए, वह चूटे नमबरों की सूची दिखाएगा स्मार्ट फोन होने पर फोन आइकन पर टैप दें यह सभी डायल किये गए, प्राप्त किये गए, वह चूटे नमबरों की सूची दिखाएगा उसके पश्चात नंबर चुने और हरा बटन दबाएं इसी तरह स्मार्टफोन होने पर नंबर पर टैप दें नंबर की डायल होने लगेगा आप कॉल इतिहास इस तरह देख सकते हैं पहले स्टैंडबाई मोड में मेन्यू दबाएं स्मार्टफोन होने पर फोन आइकन पर टैप दें तब कॉल रिजिस्टर या कॉल इतिहास या कॉल लॉग चुने उसके बाद यह प्राप्त कॉल, छूटी कॉल, डायल की गई कॉल के तीन टाप दिखाएगा फिर जिस टैप को आप देखना चाहते हैं, उस पर क्लिक करें यह आपको कॉलों की सूची, समय, वतिथी के साथ दिखाएगा स्मार्टफोन होने पर सभी कॉलें एक ही सूची में दिखेंगी हरा तीर प्राप्त कॉलें, नीला तीर डायल की गई कॉलें, वललाल तीर छूटी कॉलें दर्शाता है, आप नंबर पर कॉल कर सकते हैं, नंबर को संपर्क बुक में सुरक्षित कर सकते हैं या उस पर संदेश भेज सकते हैं फोन में ध्वनी का स्तर को निम्न रूप से अनुकूल करते हैं सबसे पहले फोन की मुख्य स्क्रीन में मेन्यू बटन दबाएं फिर विकल्प मेन्यू में सेटिंग पर प्लिक करें उसके बाद सेटिंग मेन्यू में साउंड या ओडियो विकल्प चुने उसके बाद साउंड मेन्यू में वॉल्यूम विकल्प ढूंडे रिंगर या रिंग टोन में वॉल्यूम कंट्रोल पाए जाते हैं अंत में स्पीकर विकल्प पर चुने वो keypad को उपर नीचे कर volume level set करें आपके smartphone में आवाज नियंतृत करने वाले बटन बाहर होते हैं मात्र इधर उधर दबा कर आवाज की प्रबलता नियंतृत की जाती है मैं अपने मित्र का phone number वो अमित को नाम शामिल करना चाहता हूं मैं कैसे कर सकता हूं? आप नया संपर्क ऐसे जोड सकते हैं जब phone standby mode में हो तो menu दबाएं smartphone होने पर phone icon पर टाप दें तब menu विकल्प में अपने phone की phone book पर जाएं यह home screen पर phone के एक चित्र अथवा शब्द phone, phone book या संपर्क से दिखाई गई होगी अब उपलब्ध विकल्पों में new contact का चैन करें पहले जिस संपर्क को आप जोड़ना चाहते हैं उसका number area code स्क्रीन पर दिखने वाले form पर भरें smartphone में number pad वा अंक टाइप करें add to contact पर टाप दें और तब create new contact पर और तब form में उप्युक्त स्थानों पर अपने मित्र का पहला वा अंतिम नाम लिखें तब उसे संरक्षित करने के लिए save या add to contact दबाएं टाप देना सुनिश्चित करें अब नया संपर्क अपने mobile में जुड़ जाएगा फोन में पहले से ही संरक्षित संपर्क के विम्रण में एडिट करने के लिए संपर्क का नाम चुने एडिट का चैन करें टाप दें सही विबरण टाइप करें और फिर save का चैन करें टाप दें अब मैं आपको सिखाती हूँ कि संदेश कैसे भेजते हैं पहले stand by mode में menu दबाएं तब संदेश सेवा फिर लिखित संदेश फिर संदेश बनाएं का चैन करें एक स्मार्ट फोन में home screen पर messaging आइकन टूंडें उस पर टाप दें आप देखेंगे कि संदेशों की सूची खुलेगी संदेश बनाएं, संदेश लिखें, को चुने स्मार्ट फोन में right message आइकन पर टाप करें टेक्स्ट बॉक्स में संदेश लिखें चित्र या कुछ अन्य जोडने के लिए विकल्प का चैन करें फिर insert object दबाएं स्क्रॉल कर नीचे वांचत पिच्चर या object आएं व्यू फिर insert दबाएं नियत स्थान पर प्राप्त करता का नंबर लिखें अत्वा यदि आप सुरक्षित किये हुए किसी संपर्क को संदेश भेजना चाहते हैं तो phone book पर क्लिक करें संपर्क का चैन कर ओके पर क्लिक करें स्मार्ट फोन में प्राप्त करता के नाम के कुछ अक्षर टू कॉलम में लिखें आप देखेंगे कि contact book से नामों की सूची प्रकट होगी वांचत नाम पर टाप दें भेजने के लिए भेजें पर क्लिक करें या टाप दें प्राप्त करता को मेसेज भेज दिया जाएगा मुख्य सूची पर वापस आने के लिए समाप्त या निरस्त पर क्लिक करें टाप दें आप अपना संदेश ऐसे पढ़ सकते हैं जब आपको संदेश प्राप्त होता है तो आप होम स्क्रीन में सबसे उपर लिफाफे का निशान का आइकन देखेंगे आप स्क्रीन पर एक बॉक्स में एक मेसेज रिसीवड लिखा हुआ देखेंगे नए संदेश को देखने के लिए शो दबाएं संदेश पढ़ें दीदी, क्या हम मोबाइल फोन के दुआरा इंटरनेट का प्रयोग कर सकते हैं? बिलकुल रोहन, तुम कर सकते हो यह तो बहुत अच्छा है मोबाइल फोन दुआरा इंटरनेट का प्रयोग करने के लिए हमें क्या चाहिए होगा? प्रियोग करने के लिए आपको चाहिए होगा एक मुबाइल फोन जो इंटरनेट एकसेस या उपयोग को समर्थित करता हो एक मुबाइल फोन सेवा जो डेटा संचुरन का समर्थन करती हो जैसे 2G, 3G और Wi-Fi फोन द्वारा इंटरनेट तक पहुँशने के लिए डेटा सेटिंग के साथ मुबाइल सर्विस प्रोवाइडर से एक खाता बहुत सारे मुबाइल फोन डाटा एकाउंट सेटिंग के साथ ही आते हैं यदि आपका नहीं है तो आपको सेवा प्रदाता के ग्राहक सेवा के इंदर से बात करनी चाहिए आप अपने स्मार्थफोन पर मुबाइल इंटरनेट सेवा इस तरह स्थापित कर सकते हैं पहले अपने स्मार्थफोन के सेटिंग मेन्यू पर नेविगेट करें स्मार्थफोनों में यह एप्स मेन्यू के सेटिंग आइकॉन के माध्यम से या कभी-कभी नोटिफिगेशन बार के माध्यम से किया जा सकता है सेटिंग मेन्यू में आपको वारलेस वर नेटवर्ग सेटिंग्स खुजनी होगी ज्यादतर उपकर्णों में More या More Settings बटन जो भी उपलब्द हो उस पर क्लेक करें जब Wireless और Network सेटिंग हो जाती हैं तो आप Internet, Wi-Fi या Mobile Network के माध्यम से जोड़ सकते हैं Wi-Fi से जुड़ने के लिए निम्न पदों का अनुसरन करें पहले सेटिंग विकल्प से अत्वा Notification menu में Wi-Fi बटन को क्लेक करके Wi-Fi विकल्प को चालू करें तब आपको उपलब्द Internet नेटवर्कों की सूची दिखाई देगी यदि आपने Wi-Fi नेटवर्क पहले से ही सेव कर रखा है तो यह आटोमेटिक ही जुड़ जाएगा अन्य था आपको Wi-Fi नेटवर्क जिसे आप जोड़ना चाहते हैं चुनना होगा यदि पास्वर्ट की आवशक्ता हो तो उसे इंटर करें और Connect पर क्लेक करें इंटरनेट का उपयोग करने के लिए इंटरनेट ब्राउजर का उपयोग करें इंटरनेट के लिए मुबाल नेटवर्क जोड़ना पहले Wireless वननेटवर्क विकल्प में अधिक सेटिंग या More सेटिंग विकल्प पर जाएं तब मोबाल नेटवर्क पर क्लेक करें वहां आपको मोबाल डाटा चेक बॉक्स को चेक करना होगा अब इंटरनेट तक पहुँशने के लिए इंटरनेट ब्राॉजर का उपयोग करें kiki pad आधारित फोनों में भी हर कोई बड़ी आसानी से इंटरनेट का उपियोग कर सकता है पहले मेन्यू में जाएं फिर इंटरनेट चुनें तब यह तो होम पेज का चैन करें अन्यथा home screen में शूने को कुछ खशन के लिए दबा कर रखे उसके पश्चात web address इंटर करें और go to address का चैन करें तब address इंटर करें और ठीक है का चैन करें web खोजने के लिए यदि आप पहली बार सर्च कर रहे हों तो सर्च का चैन करें और खोजे जाने वाले विशे को दर्ज करें और सर्च का चैन करें मेरी मुबाइल में रेडियो है मैं उसे कैसे सुन सकता हूँ रेडियो सुनने के लिए पहले stand by mode में menu दबाएं तब media और फिर रेडियो पर जाएं स्मार्ट फोन हुने पर menu में रेडियो आइकॉन पर टाप दें फिर फोन को संगत हैंड से जोड़ें यह एक एंटीना की तरह कारे करता है उसके बाद automatic अथवा manual tuning विकल्प का चैन करके जो रेडियो चैनल आप सुनना चाहते हैं का चैन करें चैनल सेब करें का विकल्प चुन्ग चैनल सुरक्षित करें तब उपर नीचे स्क्रॉल कर volume सेट करें रेडियो बंद करने के लिए विकल्प फिर बंद करें का चैन करें टाप दें मुझे यह भी बताने दें कि mobile phone पर गाना कैसे बजाते हैं पहले standby mode में menu दबाए तब phone में उपलब्द application को देखने के लिए multimedia menu खोले music application, media या gallery के रूप में दर्शाया गया हो सकता है तब music या sound का चैन करें smartphone होने पर menu में radio icon पर टाप दें अपने media player पर उपलब्द गाने, browse करें वो उन में से अपनी device पर बजाने के लिए एक का चैन कर बजाएं गाना बजना रोकने अथवा उसे पुनह बजने देने के लिए play, pause play को डबाएं, टाप दें एक ही बटन play और pause के लिए कारे करता है music player से निकलने के लिए बाहीं तरफ के लाल बटन को दबाएं अब यहां कुछ तरीके हैं कि mobile phone से फोटो कैसे लें पहले standby mode में menu दबाएं, तब media चुने और फिर camera चुने smartphone होने पर camera icon ढूंड कर उस पर टाप दें तब display screen को view founder की तरह प्रयोग करें उपर नीचे खिसका कर zoom in और zoom out कर सकते हैं smartphone में अपनी उंगलियों की चुटकी को पहला कर अत्वा सिकोड कर screen को फैला कर display का आकार बड़ा वचूटा कर सकते हैं photo लेने के लिए select या हां बटन का चैन करें smartphone में camera icon ढूंड कर उस पर टाप कर photo कीचे save button को दबा कर photo save करें smartphone में photo, album या gallery में swim ही save हो जाती है menu में जाकर photo और फिर video camera का चैन करें smartphone होने पर camera icon पर टाप दें तब screen के प्रदर्शन को view founder की तरह प्रयोग करें zoom in और zoom out करने के लिए उपर नीचे स्क्रॉल करें smartphone में अपनी उंगलियों की चुटकी को पहला कर अधवा सिकोड कर से screen पर प्रदर्शन क्षेतर का आकार बदल सकते है recording चालू करने के लिए record को चुने smartphone में होने पर screen पर मौजूद छोटे लाल icon पर टाप दें recording को रोकने के लिए stop दबाए smartphone में होने पर लाल icon पर फिर से टाप दें सनरक्षित करें बटन को दबा कर फोटो सुरक्षित करें smartphone में फोटो, अल्बम या गैलरी में स्वेम ही सनरक्षित हो जाती है mobile phone वज smartphone तीवर गणना के लिए उपयोगी है यह कैसे संभव है? calculator के द्वारा calculator प्रयोग करने के तरीके हैं पहले stand by mode में menu दबाएं तब organizer और फिर calculator का चैन करें smartphone होने पर में calculator आइकॉन में धूंडे और उस पर टाप दे phone के नंबर पैड का प्रयोग कर नंबर लिखे फिर जोडने, घटाने, गुणा करने वभाग function का चैन करें फिर दूसरा अंक लिखे उत्तर जानने के लिए बराबर का चिन्ध दबाएं या टाप दे धन्यवाद दीदी आपके कारण मुझे mobile phone के बारे में इतनी जानकारी प्राप्त हुई मुझे tablet में भी दिल्चस्पी है कि आप उनके बारे में जानती है हाँ बिल्कुल रोहन चलो हम टाबलेट के बारे में जानते है टाबलेट कम्प्यूटर के छोटे हलके और अधिक प्रवंधनिय रूप है फेतार रहित वले जाने योगे यंत्र है जिनमें सूचनाओं तक पहुँशने के लिए अथवा प्रोसेस करने के लिए स्पर्श इन्पुट की तरह प्रयोग होता है टाबलेट में वह उपरेटिंग सिस्टम होते हैं जो ग्राफिकल यूजर इंटरफेस GUI उपलब्द कराते हैं और एप्लिकेशनों को चला सकते हैं टाबलेट के सुप्रसेद्ध उपरेटिंग सिस्टम है एंडरोइट, विंडोज व आई ओएस टाबलेट मुख्यता दो भागों में बाटे चा सकते हैं फोन सुविधा के साथ तथा कॉल सुविधा के बिना टाबलेट जो कॉल सुविधा के साथ होता है उसमें सिम कार्ड के लिए खाचा बना होता है आपको कॉल करने के लिए, प्राप्त करने के लिए तथा संदेश भेजने वप्राप्त करने के लिए एक सिम कार्ड तथा किसी मुबाइल नेटवर्क का कनेक्शन की आवश्यक्ता होगी टाबलेट जिसमें कॉल सुविधा नहीं होती है उसमें SIM card के लिए slot नहीं होगा लेकिन उसमें अन्य सभी विशेष्टाएं समान होती हैं तब भी आप Internet के प्रयोग से call करने में समर्थ होंगे चलो अब हम टाबलेट की कुछ विशेष्टाओं के बारे में जानते हैं अधिकता टाबलेट निम्न उदेशियों के लिए प्रयोग होते हैं कॉल करने के लिए, कॉल प्राप्त करने के लिए, संदेश भेजने व प्राप्त करने के लिए, गाने सुनने के लिए, फोटो खीचने व वीडियो बनाने के लिए, वीडियो देखने के लिए, ई-पुस्तके पढ़ने के लिए, इंटरनेट चलाने के लिए, इमेल भेजने व प्राप्त करने के लिए Music Photo व वीडियो अन्य से साजह करने के लिए निम्न तरीके से टाबलेक पर Music सुना जा सकता है सर्वप्रथम एप्लिकेशन मेन्यू पर जाएं तब Music पर टाप देकर पार्ष या Background संगीत इंटरफेस को एंटर करें अब आपको Music File सुची को हाल ही में अल्बम कलाकार, गीत, प्ले लिस्ट या शैलियों में उचित विकल्प का चैन करके वर्गिकरित कर सकते हैं फिर गानों को एक सेकिंड के लिए दबाएं, टाप दें जिससे विकल्प मेन्यू प्रकट हो जाएगी इसके बाद आप Play, Add to Play List, Shop for Artist, Delete या सर्च विकल्पों में से किसी एक का चैन कर सकते हैं तब Play पर टाप देकर पार्श्व संगीत इंटरफेस को एंटर करें और फिर बजाने के लिए गानों पर टाप दें निम्न तरीके से टाबलेट में फोटो कीची जा सकती है सर्व प्रथम Application Menu पर जाएं और Camera आइकोन पर टाप देकर Camera Interface को एंटर करें तब Photo Mode चुन्ने इच्छित Photo Mode पर टाप दें कैमरे को विशे की और केंदरित करें Auto Focus को सक्रिय करने के लिए स्क्रीन पर किसी स्थान को चुएं और दबाई रखें फोटो लेने के लिए उंगली उठाएं टाबलेट से वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए सर्व प्रतम एप्लिकेशन मेन्यू पर जाएं और कैमरा आइकॉन पर टाप देकर कैमरा इंटरफेस को एंटर करें तब वीडियो मोड चुनने के लिए फोटो मोड में पसंद किये हुए आइकॉन पर टाप दे कैमरे को विशे की ओर केंदरित करें टाप देकर रिकॉर्डिंग शुरू करें रिकॉर्डिंग बंद करने के लिए टाप दे फोटो वर रिकॉर्ड किये गए वीडियो मिटाने के स्टेप्स हैं जिस फोटो या वीडियो को आप मिटाना चाहते हैं इसे खोजें ट्रैश आइकॉन दिखाई दिये जाने के लिए स्क्रीन पर टाप दे फोटो या वीडियो को मिटाने के लिए इस पर टाप दे आप फोटो और वीडियो इस तरह देख सकते हैं पहले एल्बम ढून कर उस पर टाप दें फिर जिस फोटो या वीडियो को देखना चाहते हैं उस पर टाप दें आगे की फोटो देखने के लिए बाई और धके लें तथा पीछे की फोटो या वीडियो देखने के लिए दाई और धकेले वीडियो देखने के लिए निम्न का अनुसरन करें मैन्यू से पिच्चर अत्वा एल्बम टाप खोले अब Grid View अत्वा List View का प्रयोग कर जिस वीडियो को आप देखना चाहते हैं उसे खोले जिस वीडियो को आप देखना चाहते हैं उस पर टैप दे यदि Playback नियंतरन प्रदर्शित नहीं हो रहे हैं तो उन्हें देखने के लिए स्क्रीन पर टैप दे वीडियो रोकने के निम्नपद हैं जब वीडियो चल रहा हो तो Playback नियंतरन देखने के लिए स्क्रीन पर टैप दे उसके बाद वीडियो को रोकने या चलाने के लिए Pause या Restart पर टैप दे वीडियो पीछे करना अत्वा तेजी से आगे बढ़ाने के पद है जब वीडियो चलने के दौरान Playback नियंतरन देखने के लिए स्क्रीन पर टैप दे इसके बाद वीडियो को तेजी से आगे ले जाने के लिए Progress Bar Marker को दाई और और पीछे ले जाने के लिए बाई और खीचे टाबलेट में e-book पढ़ने के लिए पहले टाबलेट में इंस्टॉल किये हुए Default Book Reader पर जाएं फिर Book Reader आइकॉन पर टैप दें उसके बाद पूर्वस्थापित किताबों में से जो किताब पढ़नी हो उसका चैन करें फिर किताब पढ़ना प्रारंब करने के लिए Books आइकॉन पर टैप दें मैंने सुनाए कि आप टैपलेट से इमेल बेज वो प्राप्ट कर सकते हैं हाँ रोहन टैपलेट पर इंस्टॉल किये हुए विशिष्ट एप्लिकेशनों का प्रयोग करके लगभग सभी पॉप अप या IMAP इमेल पतों का उप्योग इमेल भेजने वो प्राप्ट करने के लिए कर सकते हैं चलिए हम आपको टैपलेट में इमेल लिखने के तरीकों के बारे में बताते हैं मैनियो में इंटरनेट ब्राउजर आइकॉन पर क्लिक करें फिर इमेल आइकॉन पर क्लिक करें एक विंडो खुलेगी जिसके शीर्श पर एक शेतिश बार होगा जिस email सर्विस प्रदाता का उप्योग करना चाहते हों, उसका URL एंटर करें उदाहरन के लिए www.gmail.com अब दिये गए स्थान पर username वो password डालें वो sign in पर tap दें यहां इस प्रष्ट पर compose या write new पर tap दें नई window में सेवा में केक शेत्र में प्राप्त करता का email ID एंटर करें विशय केक शेत्र में विशय एंटर करें बीच के खाली स्थान में संदेश एंटर करें तत पर शाद send icon पर tap दें प्राप्त email को पढ़ने के लिए पहले जब आपको कोई email प्राप्त होगी तो screen पर सबसे उपर एक लिफाफा बन कर आएगा icon को देखने के लिए screen को नीचे खिसकाए यथा क्रम menu में email भेजने वाले के icon पर जाए अब icon पर tap दें screen पर आपका mail inbox खुल जाएगा email पर tap दें और उसे पढ़ें हम किजी file गो tablet पर कैसे चूनते हैं? टाबलेट में file या folder ढूणने के दो तरीके हैं आप या तो tablet पर स्थापित file manager का प्रयोग करें या तो home screen पर स्थित online search engine का प्रयोग करें file manager का प्रयोग करके home screen पर file manager या file browser आप ढूणे उस पर tap दें यह सबसे उपर my file दिखाएगा सूची से बांचित file या folder को ढूणे उसे खोलने के लिए उस पर tap दें search engine का प्रयोग करके home screen पर magnifying glass की तरह दिखने वाले search icon को ढूणे उस पर tap दें जिससे एक नई window प्रकट होगी आप देखेंगे कि उस पर एक शेतिच tap में search लिखा होगा उसमें जो सूचना आप ढूणना चाहते हैं उसके पहचान शब्द लिखें online search का परिनाम screen पर आ जाएगा इसको खोलने के लिए वांचित पर tap दें